श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों 26 अप्रैल 2022 को वरुथिनी एकादशी है। दोस्तों, इस एकादशी को आप एक ऐसा उपाय कर सकते हैं जिस उपाय को करने से अगर आप लोगों की नौकरी नहीं लग रही है, आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि भाई हमारी नौकरी नहीं लग पा रही है, तो दोस्तों उसके लिए आप लोगों को एकादशी व्रत के दिन का यह उपाय ज़रूर करना चाहिए। को श्री पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने इस उपाय को अपनी शिव महापुराण कथा में बताया है। तो क्या करना है आपको, वो आप ध्यान से सुनिए। यह उपाय उनको करना है जिनकी नौकरी नहीं लग रही हो, उन्हें अपने हाथ से ही इस उपाय को करना है। करना क्या है आपको, एकादशी व्रत के दिन, अभी की जो एकादशी पड़ रही है वो 26 अप्रैल 2022 को पड़ रही है और इस दिन आप इस उपाय को कर सकते हैं, अन्यथा किसी भी एकादशी को आप इस उपाय को कर सकते हैं। एकादशी व्रत के अलावा और किसी दिन आपको इस उपाय को नहीं करना है। क्या करना है आपको, ध्यान से सुनिए। एक लोटा लेना है जिसमें आपको गंगा जल भरना है। गंगा जल के अलावा और कोई सा जल आपको उसमें नहीं भरना है। एक लोटा लेने के बाद उसमें गंगा जल भर लीजिए। गंगा जल भरने के बाद उसमें 11 तुलसी जी की पत्तियां डाल दीजिए, ठीक है। अब आप लोग कहेंगे कि भाई एकादशी व्रत के दिन हम 11 तुलसी की पत्तियां तोड़ेंगे तो हमें पाप लगेगा, क्योंकि एकादशी व्रत के दिन तुलसी जी नहीं तोड़ी जाती है। तो दोस्तों अगर आप इस उपाय को करने वाले हैं तो एकादशी के एक दो दिन पहले ही जो है तुलसी जी को तोड़कर रख लीजिए। तुलसी जी के 11 पत्ते तोड़कर रख लीजिए, ठीक है। 11 पत्तों को आपको उसी लोटे के अंदर, गंगा जल के अंदर डाल देना है। अब आपको इस लोटे को लेकर जाना है किसी भी विष्णु जी के अवतार के मंदिर में। विष्णु जी के अवतार के मंदिर में कहने का मतलब है कि राधे कृष्ण का मंदिर, ये विष्णु जी के ही अवतार हैं। राम राम जी के मंदिर में ये भी विष्णु जी के अवतार हैं। जो भी विष्णु जी के अवतार हुए हैं उन अवतारों के मंदिर में, किसी भी अवतारों जी के मंदिर में जो है जाकर आप लोगों को क्या करना है, इस कलश को रख देना है कुछ समय के लिए भगवान के सामने। विष्णु जी के अवतार के मंदिर के सामने ही जो है आपको उनके सामने, भगवान के सामने ही कुछ समय के लिए रख देना है इस लोटे को, ठीक है। कुछ समय रखे रहने देने के बाद इस लोटे को उठाना है और किसी भी वृक्ष के नीचे जाकर इसको समर्पित कर कर आ जाना है, ठीक है। समर्पित ऐसे करना है कि जो आपने अंदर ग्यारह तुलसी की पत्तियाँ डाली हैं वो भी उस लोटे के जल के साथ, गंगा जल के साथ समर्पित हो जाए उस वृक्ष के नीचे। किसी भी वृक्ष के नीचे कहने का मतलब है कि बेलपत्री का वृक्ष हो सकता है, आंवले का वृक्ष हो सकता है, किसी भी वृक्ष के नीचे जाकर आप इस जल को समर्पित कर कर आ सकते हैं और वहाँ पर हाथ जोड़ के भगवान से विनती कर सकते हैं कि भगवान हमारी नौकरी लगवा दीजिए। आप इस उपाय को जैसे ही करेंगे, इस उपाय को करने के बाद भगवान आपके ऊपर आशीर्वाद बनाएंगे और आपकी नौकरी कहीं ना कहीं जल्द से जल्द लगवा देंगे। आप इंटरव्यू दे देकर परेशान होंगे तो भी आपका इंटरव्यू में वो पास करा देंगे। करके ज़रूर देखिएगा इस उपाय के ज़रूर देखिएगा इस उपाय को। कोई भी समस्या आती है कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, जय भोले बाबा, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।